आरक्षन महिलाओं के आरक्षन का जो बिल है पहले तो इस पार्लेमेंट में जितनी भी हमारी महिला रिप्रेजेंटेटिव होके गई हैं उनका दिल से नमन करना चाहूंगी और आज जितनी महिलाएं इस सदन में हैं जो रिप्रेजन कर रही हैं उनका सभी का में दिल से नमन और अभी नंदन भी काना ज़ोगी Sit down बेनिवाले भायँ भायँ मार कुला मेंबर is speaking प्लीज सिंदा मार को सब्सक्राइट उपला राजेस्तान के election है हनुमान बेनिवाले भाया हमको सभी को पता है जाली जी प्लीज बीस तरफ तो इस पार्लेमेंट में जितनी भी महिला हैं, हमारी आज सब चर्चा कर रहे हैं कि आरक्षन होना है, होना चाहिए, हम सभी की इच्चा है, सभी महिलाओं की इच्चा है, पर ये बात भी सच है, हमारे से जादा पुर्षों की इच्चा है, ऐसा नहीं है कि पुर्षों की इच्छा नहीं है कि हमारा आरक्षनीस पार्लमेंट में आना चाहिए, उसका सबसे बड़ा उधारन, अगर कोई देता है तो देश के प्रधान मंत्री देते हैं, कि उनकी जो इच्छा, उनका जो सपना है कि महिला equally में ट्रीट हूं, उनका सिर्फ भाषन में मान सम्मान ना हो उनके अधिकारों के लिए भी उनका बिल ये पार्लमेंट में आना चाहिए, इसलिए इस देश के हमारे आधनिये प्राइम मिनिस्टर जी का भी दिल से मैं धन्यवाद करूंगी और इस पार्लमेंट को ऐसा नहीं है, इस पार्लमेंट में बहुत सारी महिला हैं, इस बिल के अपने अधिकार से लड़कर, किसी ने अभी बहुत अच्छा का कि बहुत सारे पुर्षों के सामने लड़कर महिला यहां तक पहुंचती है, इसमें कोई भी गलत एक भी शब्द नहीं, बहुत सारे चुनोतियों को सामना करके हम महिला यहां तक लाती हैं, पर कई opposition के नेत अभी बोलते हुए मैंने सुना कि पहला महाराष्ट्र हो या बंगाल हो और अधर स्टेच में भी हमने आरक्षन लाया है, हम एक लड़की हैं या हम एक चाइल्ड हैं, ऐसा बोलते हुए मैंने अभी कई मेरे मेंबर और पार्लमेन को सुना है, बहुत खुशी होती है कि ऐस सवाल भी रहेगा सर, कॉंग्रेस पक्ष ने आज सोनिया गांदी जी ने समर्थन दिया, उन्होंने कहा ये सपना हमारा था, हमने ये बिल लाया था, तो मुझे उनसे भी प्रश्ण पूछना है कि 27 सालों में अगर ये आपकी इच्छा थी, आपका सपना था, तो 27 वर्षो को, ये देश की महिलाओं को इतना confident भी है, कि आज वो बिल पास भी होगा, और पूरी देश की जनता और महिला जितनी है, वो ये आवास सुन रही है, कि मोधी जी ने सिर्फ मतदान का इस्तमाल महिलाओं का नहीं किया, महिलाओं को अधिकार देने का काम ये पार्लमेंट मे हम पहला दिन कदम रखे हैं, जब हम मा लक्ष्मी की पुजा करते हैं, वास्तु पूजन करते हैं, तो महिलाओं से शुरूबात करते हैं, भारत माता की जैबोलते हैं, तो महिलाओं के नाम से जैजेकार होती है, पर आज तक दुरभग्या है इस पार्लमेंट का और हमारी पूरे सधन का कि आज तक महिलाओं के नाम का इस्तमाल सिर्फ राजमीतिक मंचों पे किया गया पर उन्हें अधिकार देने की बात किसी नहीं नहीं की इतनी मंचा अगर सपस्च थी तो महाराश्ट्र की बात करते समय जब हम आरक्षिन की बात करते हैं तो इनको ये भी उत्त देना पड़ेगा कि आज तक महिलाओं नहीं कभी मुख्यमंत्री का पद उन्हें कभी दिया गया नहीं उपमुख्यमंत्री का पद दिया गया इन्होंने ये भी उत्तर देना चाहिए अगर महिलाओं पे इतना प्यार और विश्वास है तो आज महाराश्ट्र में आज तक महिलाओं पे इतना विश्वास क्यों नहीं दिखाया गया सिर्फ शदों में विश्वास सिर्फ मतदानों के लिए विश्वास मुझे लगता है महिलाओं का इस्तमाल आस्तक किया गया है मतदानों के द्वारा पर मोधी जी ने हमारी भाव ना है हमारे ऐसा नहीं है कि महिलाओं को आरक्षेन मिलेगा तभी हम लड़के पार्लमेंट में आएंगे नहीं सर हमारे ग्रेड लीडर्स ने हमारे ग्रेड हिरोज ने सभी ने don't disturb सर महिलाओं को फोल्ट वे बीच में टोकना आपके लिए अच्छा नहीं है मुझे लगता है महिलाओं के अधिकारों की बात हो रही है तो इस पार्लमेंट हैस तो लिसन और आपके तरफ से तो ज़्यादा सुनना चाहिए जिनोंने साट वर्ष राच किया और महिलाओं के सिर्फ मतदान का अधिकार यूस किया बाकी मैलाओं के लिए कभी कुछ नहीं किया प्रेजिदेंगी अधिकारों के सभी है मैलाओं के लिए मंच नहीं है आपके प्रिशन नहीं है गैजीखर ब्रasan org दिया रानी जहाशील जक्ष्मि भाई भी भिली स्पेंटीच ओ ररतीizar अंधि यह पार्लमेंट मोधी जी के द्वारा हमें हमारा अधिकार से का मोधेत सुन्स सवाश में दूखाया जग美味 स्वाश हम उम सsm्वह डिवा अधे कवoben सर आप लोगों की भावना हमने साड़े चार वर्षों में ये पार्लमेंट में सबने महसूस किये महिलाओने जिस तरीके से एक नई सांचत को आपने मौका दिया हर बात अपने विचारियां रख कर हमें चांस दिया कि आगे बढ़िया हम तुमारे साथ है इस तरीके का विश अभी मान तुम हो अभी मान तुम हो दिल अपना कभी ना दुखाना उस विधाता का विधान तुम हो और सर को दिल से मैं धन्यवाद करूंगी कि हम जैसी नॉर्मल फैमिली से बैक्ग्राउंड से आने वाले समय में बहुत मौका अ कर दो कर दो कर दो